अम्रत को का करें बताए दे प्यारी अरे अम्रत तो मुर्दों के लिए चाहिए भला तुझे अम्रत की क्या वश्चता पड़ गई है कहने लगी मैया मुसंकर ने बत दियो बड़ो बलकारी भगवान चंकर की उपाशना करके मैंने पती को पाया है अरे तू रादा की बैती है अपनी आउकाद को न भोल शादी भी तेरी बराबर बाले की सिशे होगी इस मुर्दा को तू उठा के लाई है उस मुर्दा के मुर्दान का भी कोई पता नहीं मा तुम तो बहुत देर से भासर देना शुरू हो गई हो बगर मेरी तो सुनो भगवान संकर के बचन को तुम जूटा नहीं कर सकती मा मैया सुनो बचनो खमारो दी मोई देदेताने कैसा खारो दी मेरो बची डाबे प्रानने प्यारो दी मा नूंगी ये सानो तुमारो दी देरी तेरा गुन नहीं भूलूगी मा मेरे हरदस समराज को किशी तरह से तु बचा ले दौंती को पीश कर नागर करने लगे और लड़की आशु बहा भा के चोचले न कर तेरी बाप को पता लगया ना तेरी क्या चली मुझे भी मार देगा बहुत गुशा में है वो इस शादी को कभी कुबूल नहीं कर सकता मा नागर करने लगी मा बार बार मा मा के ग्रट लगा के तु रह गई है मेरी बात को अपनी खोपर में रख और सुन नागर कहने लगी ए रेक बिटिया सुन ले मेरी मत कैसी हुई आई भंगरे लाले ती अब जा तेरी मेरी लली भबुल तर जो चर्चा शुन ले तेरी हाई का चली अमारी बो मोह उकों चैंते ओरी बिटियारी ओरी लालोरी अकली पे पथर तेरे बड़ी आये हैं तो इसकी अन्य दवए बेहका योरी लालोरी अकली पे पथर तेरे बड़ी आये हैं तो इसकी अन्य दवए बेहका योरी लालोरी अकली पे पथर तेरे आये तिमाग खराब नहों जाए याद रख अगर तरे बाप को पता लग गया तो तेरी क्या चली वो मुझे भी मार देगा इसलिए उस लाज को फैंक दाए मेरे नौजबानों जो फैंकने का नाम सुना है एकदम हा मा कह करके और उस नागिमी पचार खाई है जो एहलम दे पचार खाके गिरी है हाई मौसर जागने करने लगी माईया ने सोची हाई कई बिटिया भी मरगी तो गजब हो जाएगा एकदम गोदिम उठा लिया और ची आजी यह मंगा है जर दुरी दिन में मंगा है तो वे साड़ीों जी एकदम से कहने लगी बेटी मेरी बात सुन अपनों पति मोई दिखाई देरी मेरे दिल की आदि बुझाई देरी अपने पिया को मुझे दिखा दे अपने पिया को मुझे दिखा दे अगर तेरा चुना हमें पसंद आजाएगा तो मैं आमरे जरूर मंगा दूंगे कान लगी चल माईया तेही कि समय इत्ते अच्छे हैं तु एक दाँ देख तो लेवा नागन कान लगी कहा है वो बेर रखे वा कमराम रखे चुका बूरा है तो धरो है जर लड़की ने तो मेरा सरी खा लिया ओ पागल लड़की कहा है वो चल मैया देख चीख न मा ओ सुन मैया के वे नवरे बिटिया तो हारे साई अमा को लेके संगवरे ममी को लेके संगवरे कमरा में लादिली आई देख मैया जो चेहरा को दिखाया है लिया फटा करके नागनी दांते तले उंगुली दबा गई क्यूंकि पवनपुत भीम शूर की तरह दमक रहा था बाव भाईल बाव मेरी लादिली कर चुनाओ बहुत अच्छा है महाराद भीम को देखो शुंदर रूप मगन नागिनी भाई दो बिध जाको रूपया नूप तो लो का कान लगी अम्मा ओरी मैयारी ओरी अमारी मरे पर कैसे अच्छे लगी रहे हैं आा, खुले शब्दो тебяं किसे अच्छे लगी रहे हैं आ, खुले शब्दो में कहने लगी, मा, देख हम्, हम समझ गए है है है, है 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 चुनाओ तो अच्छा किया है कान लगी मैई आवे तो मरे मरा आई है इनकी जिन्दा तो करें कि इनकी चालते आउंगा नदा सकेजे चिंता मत करूँ आद आने दो मैं अपने पिया को सब कुछ बता दूंगी इदर बापसिक करवे शेल गयों नेरी महल सुनो सरदारी सैया को आबद देक मंगो ही प्यारी इदर बासिक कचैरी को वरखास करके जब महलों में पहुंचा तो अरधांगनी ने उठकर के अपने पि कहने लेगी कार्ये शुमंत्री कन्डे सुदासी भोजने सुमाता सैने सुरंभार धर्मान कूला छमा धरंती शडम गशुमेदत पत्तिवर्ता लक्षणम महराज पत्तिवर्ता की नातिशी कार्ये सुमंत्री किसी काम को कराने के लिए अपने पत्ति को मंत्री की तरह शाला दे कांडे सु दासी काम करते समय दासी की तरह काम करे भूजने सु माता भोधन कराते समय मा की तरह प्यार करके अपने पिया को भूजने